Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं स्पेशल एजुकेशन टीचर की आई हुई एक नई वैकेंसी के बारे में। जैसा कि आप ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख रहे हो, यह आया हुआ है महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निर्देशक कार्यालय समग्र शिक्षा विद्या भवन निशांतगंज लखनऊ की तरफ से। तो आप देख रहे हो कि ये यूपी में स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि आया है राज्य परियोजना निर्देशक समग्र शिक्षा उत्तर प्रदेश की तरफ से। और ये लिखा गया है सभी जितने भी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हैं, समस्त जनपद जितने भी उत्तर प्रदेश में हैं सभी को। और ये 27 सितंबर 2023 को ही आया है। और इसमें जैसे कि आप विषय में देख रहे हैं, विषय में बताया गया कि वर्ष 2023-24 में पीएम श्री योजना के अंतर्गत स्पेशल एजुकेटर के भारत सरकार द्वारा विकसित government e play market place GeM के माध्यम से चयन किए जाने के संबंध में। तो यहाँ पे हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे कि श्री पीएम योजना क्या है, स्पेशल एजुकेटर की कितनी वैकेंसी आई है और Gem Portal क्या है, आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे, तो सब चीज़ों के बारे में बताएंगे आपको। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो चीज़ें समझ नहीं आएगी अच्छे से। तो इसलिए सभी चीज़ों को समझने के लिए आप बिना स्किप किए वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए आगे बात करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हो, इन्होंने बताया कि महोदय, भारत सरकार के प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड द्वारा पीएम श्री योजना के अंतर्गत वार्षिक कार्य योजना एवं बजट 2023-24 में उत्तर प्रदेश हेतु छः सौ तिरानवे नए स्पेशल एजुकेटर के चयन हेतु अनुमोदन प्रदान किया गया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो, ये बताया गया कि छः सौ तिरानवे स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसी का नोटिफिकेशन है ये, जो कि आया है यूपी की तरफ से। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रजनीश कुमार पांडे वर्सेज भारत सरकार का जो स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसीज को लेकर केस चला हुआ है, बहुत समय पहले से ये केस चला हुआ है और इन्होंने यूपी में परमानेंट वैकेंसी निकालने के लिए स्पेशल एजुकेटर की केस किया हुआ था। तो जैसे ही कोर्ट ने आदेश दिया था कि जो उत्तर प्रदेश में जल्द से जल्द स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसीज निकलनी चाहिए रेगुलर बेसिस पे, तो सरकार ने ये रेगुलर बेसिस पे ना निकाल के तो ये इन्होंने पीएम श्री योजना के अंतर्गत निकाल दी है, जो कि वहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसीज होती हैं तो कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी निकाली है ये छः सौ तिरानवे स्पेशल एजुकेटर की। और ये जो वैकेंसीज है वो जनपदवार है, तो जनपद के अकॉर्डिंग निकाली गई है। अभी और बहुत सारी वैकेंसी आएंगी यूपी में, क्योंकि ये स्कूल बेस पे नहीं है कि स्कूल वाइज वैकेंसी नहीं है, ये ये जनपद के ऊपर वैकेंसी आई है। तो चलिए आगे बात करते हैं। जैसा कि इन्होंने बताया, जनपदवार छः सौ तिरानवे स्पेशल एजुकेटर्स के लक्ष्य की सूची इस निर्देश के साथ संलग्न कर प्रेषित की जा रही है। वो सूची इसके साथ ही है, वो भी दिखाएंगे हम कि किस जनपद में कितनी वैकेंसीज हैं। कि जनपद के लक्ष्य के सापेक्ष स्पेशल एजुकेटर्स का मैन पावर आउटसोर्सिंग हेतु भारत सरकार द्वारा विकसित government e market place GeM, यहाँ पे हम जैम की भी बात करेंगे कि जैम है क्या। जैम की व्यवस्था अनुसार नवीन चयन किया जाए, तो ये जैम के अकॉर्डिंग ही एडवर्टीजमेंट निकालेंगे, जो वो एडवर्टीजमेंट आएगा Gem Portal पे आएगा। उक्त के क्रम में यह भी सूच्य है कि जनपदवार जनपदों में मैन पावर आउटसोर्सिंग हेतु उक्त व्यवस्था लागू किए जाने हेतु राज्य परियोजना कार्यालय के पत्रांक, तो इन्होंने आगे वो पत्र संख्या दी है जो 4 नवंबर 2020 के द्वारा निर्देश निर्गत किए गए हैं। तो इन्होंने बताया कि जो ये पत्रांक है तो इसके अकॉर्डिंग ये एडवर्टीजमेंट निकालेंगे। तो आगे इन्होंने वो जैम के बारे में बताया कि जैम का जो इन्होंने Gem Portal बनाया है तो उसके वही जो भी सर्कुलर नंबर है, जो भी आदेश है, तो उसके बारे में बताया कि उसके अकॉर्डिंग ये भर्ती करेंगे। आगे अगर हम देखें तो आगे इन्होंने बताया, संदर्भित शासनादेशों के अनुपालन में सेवा प्रदाता द्वारा चयनित अभ्यर्थियों के अभिलेखों के सत्यापन एवं उनकी दक्षता प्रमाणीकरण आदि हेतु विशेष निर्देश निम्नवत है। तो इन्होंने बताया कि सबसे पहले अभिलेख सत्यापन होगा, साथ में दक्षता का प्रमाणीकरण होगा। उसकी समिति में कौन-कौन से अध्यक्ष होंगे वो भी बताया इन्होंने। ये जो छः सौ तिरानवे स्पेशल एजुकेटर की भर्ती है इसमें आपका कोई पेपर नहीं होने वाला, सीधा इंटरव्यू बेस है और कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है ये। तो आगे हम Salary भी बताने वाले हैं और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब के ऊपर बात करेंगे। तो इन्होंने सबसे पहले बताया कि जो अभिलेखन सत्यापन समिति का गठन है उसमें कौन-कौन होगा। अभ्यर्थियों के शैक्षणिक शैक्षिक अभिलेखों व अनुभव प्रमाण पत्रों का सत्यापन जिला स्तरीय समिति द्वारा किया जाएगा और शॉर्ट, शॉर्ट लिस्टेड अभ्यर्थियों की स्पष्ट संस्तुति की जाएगी। समिति का गठन निम्नवत है। तो सबसे पहले अध्यक्ष है जो प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान जो डाइट है, तो वहाँ का जो प्राचार्य है उसको अध्यक्ष बनाया जाएगा। उसके बाद जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सदस्य सचिव होगा। उसके बाद जिला दिव्यांग सशक्तिकरण अधिकारी सदस्य होगा। सहायक वित्त एवं लेखाधिकारी समग्र शिक्षा वो भी सदस्य होंगे और जिला समन्वयक समेकित शिक्षा वो भी सदस्य होंगे इस कमेटी के। तो पांच सदस्यों की ये कमेटी बनाई है जिसमें एक अध्यक्ष, एक सदस्य सचिव और तीन सदस्य होंगे। तो ये है अभिलेखन, अभिलेख सत्यापन समिति के अध्यक्ष। उसके बाद दक्षता प्रमाणीकरण समिति का गठन किया इन्होंने। तो इसमें बताया कि अभिलेख सत्यापन समिति के द्वारा शॉर्ट लिस्टेड अभ्यर्थियों की दक्षता प्रमाणीकरण जिलाधिकारी अथवा जिलाधिकारी द्वारा नामित अधिकारियों की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा किया जाएगा। समिति का गठन निम्नवत है। पहले आपके अभिलेख जो भी हैं, जो आपके डॉक्यूमेंट है, उनकी चेकिंग होगी। डॉक्यूमेंट की चेकिंग होने के बाद फिर आपका दक्षता, मतलब जो भी आपका इंटरव्यू होगा तो उसके लिए कमेटी गठन गठित होगी। इसमें इन्होंने बताया कि सबसे जो अध्यक्ष है इसका वो जिलाधिकारी द्वारा नामित अधिकारी होगा। तो जो जिलाधिकारी नामित कर देगा किसी का भी तो वो अध्यक्ष होगा। उसके बाद जो प्राचार्य हैं डाइट के वो सदस्य होंगे। उसके बाद जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सदस्य सचिव होंगे, जिला दिव्यांग सशक्तिकरण अधिकारी वो सदस्य होंगे और जिला समन्वयक समेकित शिक्षा सदस्य होंगे। आगे इन्होंने बताया कि दक्षता प्रमाणीकरण समिति द्वारा प्रत्येक पद के सापेक्ष सर्वश्रेष्ठ दक्ष अभ्यर्थियों का चयन कर जिलाधिकारी के अनुमोदन उपरांत अंतिम रूप से चयनित सूची सेवा प्रदाता एजेंसी को उपलब्ध कराई जाएगी। जब ये सभी दक्षता का प्रमाणीकरण कर लेंगे उसके बाद जो भी उनमें से सर्वश्रेष्ठ कैंडिडेट होगा तो उसको ये जो भी एजेंसी है उसकी सूची एजेंसी को उपलब्ध करवा देंगे। तो एजेंसी के थ्रू क्योंकि ये एडवर्टीजमेंट निकलेगा तो एजेंसी ही फाइनल सिलेक्शन करवाएगी। तो जैसे ही ये फाइनल सिलेक्शन कर लेंगे तो उसके बाद ये एजेंसी के पास उस कैंडिडेट का नाम भेज देंगे। सेवा प्रदाता को उपलब्ध कराए गए प्रत्येक पद के सापेक्ष सर्वश्रेष्ठ दक्ष अभ्यर्थियों को ऑफर लेटर दक्षता प्रमाणीकरण होने के दिन ही जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की उपस्थिति में सेवा प्रदाता एजेंसी द्वारा सफल अभ्यर्थियों को दिए जाएंगे। जैसे ही इनका दक्षता का प्रमाणीकरण हो जाएगा उसी दिन जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी है उनकी प्रेजेंस में ही कैंडिडेट को ऑफर लेटर दे दिए जाएंगे। जनपद स्तर पर मैनपावर की तैनाती के संबंध में प्राप्त होने वाली शिकायतों के निस्तारण हेतु जिलाधिकारी द्वारा समिति बनाकर व्यवस्था बनाई जाएगी जिसमें मैनपावर की तैनाती में पारदर्शिता बनी रहे। तो इन्होंने बोला कि पारदर्शिता बनी रहेगी और ये फेयर सिलेक्शन करेंगे।
पीएम श्री योजना के अंतर्गत स्पेशल एजुकेटर के चयन के संबंध में शैक्षणिक अर्हता, मानदेय आदि निम्नवत निर्धारित किए जाते हैं। सबसे पहले इन्होंने एजुकेशनल Qualification का बताया कि आपका स्नातक हो किसी भी क्षेत्र में, उसके अलावा आपके पास दो वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए एच आई वी आई या एम आर में। इसके अलावा आप स्पेशल बी एड भी हो, या तो आपके पास डिप्लोमा हो या आपके पास बी एड हो। बी एड भी आपका एच आई वी आई और एम आर में से किसी एक में हो। साथ में इन्होंने बताया कि यूपी टेट या सी टेट में से कोई एक पास हो आपका, और साथ में आर सी आई में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। इन्होंने Salary बताई है पंद्रह नौ सौ पचास प्रति माह ये आपको Salary दी जाएगी। और इन्होंने कार्य विवरण बताया है कि जनपद के चयनित पीएम श्री विद्यालयों के अतिरिक्त आवंटित न्याय पंचायत के विद्यालयों में अध्ययनरत दिव्यांग बच्चों को अतिरिक्त सपोर्ट देना होगा। और राज्य परियोजना निर्देशक एवं बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा सौंपे गए अन्य कार्य। तो जो भी आपके जनपद में स्कूल आएंगे तो उनमें जो भी दिव्यांग बच्चे पढ़ रहे हैं तो उनको अतिरिक्त सपोर्ट देना बताया। और उसके अलावा जो भी राज्य परियोजना निर्देशक एवं बेसिक शिक्षा अधिकारी है वो अगर कोई भी काम देगा तो आपको वो भी करना। इन्होंने ड्यूरेशन बताया कि कब तक आपको अपॉइंट किया जाएगा। इन्होंने बताया कि कार्यभार ग्रहण करने की तिथि से 28 फरवरी 2023, मतलब अधिकतम पाँच माह तक का इन्होंने ड्यूरेशन दिया कि आपको अपॉइंट किया जाएगा पाँच महीने के लिए। ये सिर्फ कहने की बात है कि आपको पाँच महीने के लिए अपॉइंट किया जा रहा है, इसके बाद भी आपकी सर्विसेज रेगुलर चलती रहेगी। तो आप ये मत सोचें कि पाँच महीने के लिए ही ये वैकेंसी आई है, इसके बाद भी आपकी वैकेंसी रेगुलर चलती रहेगी जब तक यहाँ पे रेगुलर वैकेंसी नहीं आ जाती। आगे हम देखते हैं, इन्होंने बताया कि उपरोक्त के क्रम में स्पेशल एजुकेटर का चयन निम्नलिखित समय सारणी के अनुसार किया जाएगा। इन्होंने अब डेट मेंशन की है कि किस डेट पे क्या किया जाएगा। सबसे पहले इन्होंने बताया कि Gem Portal पर बिड आमंत्रित किए जाने की कार्रवाई, क्योंकि जो Gem Portal है उस पर ये बिड आमंत्रित करेंगे कि कौन सी कंपनी इस वैकेंसी का पूरा जो भी है प्रॉपर कंप्लीट करवाएगी, तो कंपनी को पहले ये बिड देंगे। तो उसका इन्होंने टाइम बताया कि 30 सितंबर 2023 तक वो हो जाएगा। उसके बाद Gem Portal पर सेवा प्रदाता फर्म के चयन की कार्रवाई पूर्ण करना, तो उसके बाद ये जो कंपनी का चयन करेंगे वो 16 अक्टूबर 2023 तक हो जाएगा। उसके बाद जिला अधिकारी से अनुमोदन प्राप्त करने हेतु सेवा प्रदाता को कार्यादेश दिया जाना, वो 18 अक्टूबर 2023 को हो जाएगा कि उनको बता दिया जाएगा। और उसके बाद चयनित सेवा प्रदाता द्वारा सेवा योजना पोर्टल के माध्यम से आवेदन प्राप्त करना, तो आवेदन आपके 26 अक्टूबर 2023 से स्टार्ट हो जाएंगे।
और उसके बाद समिति द्वारा अभिलेखीय परीक्षण दक्षता प्रमाणीकरण करते हुए कार्मिकों को उपलब्ध कराए जाने हेतु कार्यादेश दिया जाना, वो 5 नवंबर 2023, मतलब आपका जो अपॉइंटमेंट है वो 5 नवंबर 2023 तक हो जाएगा और आपके आवेदन 26 अक्टूबर 2023 तक मांगे जाएंगे। तो ये सब इन्होंने डेट बताई है। उसके बाद उपरोक्त अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि पीएम श्री योजना अंतर्गत नए छः सौ तिरानवे स्पेशल एजुकेटर का भारत सरकार द्वारा विकसित government e market place GeM की व्यवस्था के माध्यम से निम्नानुसार चयन की कार्रवाई पूर्ण कर दिनांक 10 नवंबर 2023 तक राज्य परियोजना कार्यालय को अवगत कराना सुनिश्चित करें। तो आपका 10 नवंबर तक ये आपको अपॉइंटमेंट लेटर देके और आपकी ज्वाइनिंग करा के और राज्य परियोजना कार्यालय को अवगत करवा देंगे कि हमने अपने स्कूल में स्पेशल एजुकेटर रख लिए हैं। तो 10 अक्टूबर लास्ट है कि तब तक आपको ज्वाइन करवा देंगे। और अगर आप जानना चाहते हैं कि Gem Portal क्या है, उस पर रजिस्ट्रेशन कैसे करें, वहाँ से फिर हम अपना जो वैकेंसी के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अगर आप ये सब चीज़ें जानना चाहते हैं तो हम इस पर भी वीडियो बना सकते हैं। और आप अगर कमेंट करेंगे कि Gem Portal पे वीडियो बनाइए कि उस पर रजिस्ट्रेशन कैसे होता है और उसके बाद उस पर कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं, एडवर्टीजमेंट कैसे मिलेगा हमें, तो इन सब बातों को भी हम आपको बता सकते हैं। अगर आप कमेंट करके हमें बोलेंगे वीडियो बनाने के लिए तो हम ज़रूर इस पे वीडियो बनाएंगे। आगे हम देखते हैं कि किस जनपद में कितनी वैकेंसीज आई हैं। तो ये इन्होंने साथ में ये वैकेंसीज का भी नोटिफिकेशन लगाया हुआ कि कहाँ पे कितनी वैकेंसीज है। आप जिस भी जनपद से हो या जिस भी जनपद में आप, ये नहीं, ये नहीं है कि आप अगर आगरा से हो तो आगरा के लिए ही फिल कर सकते हो, आप किसी भी जनपद के लिए फिल कर सकते हो जहाँ भी आपको ठीक लगे। जिस भी जनपद का आपको ये लगे कि मुझे उस जनपद में जॉब करना है तो आप उस जनपद में जा सकते हैं और वहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे तीनों की वैकेंसीज आई है, एच आई की, वी आई की और I D की, तीनों स्पेशलाइजेशन की वैकेंसी है। और फिर टोटल वैकेंसी भी बताया गया। तो आप जिस भी जनपद से बिलोंग करते हैं तो अपने जनपद की वैकेंसी देख सकते हैं और फिर वहाँ का फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो जैसा आप देख रहे हो इन्होंने 75 जनपद दिए हुए हैं और वहाँ की वैकेंसीज भी मेंशन की है कि छः सौ तिरानवे वैकेंसीज है टोटल और तीनों स्पेशलाइजेशन का दिया है इन्होंने। तो इसके अलावा आपको अगर कोई भी क्वेरी है, कुछ भी पूछना है तो आप हमें कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो को सपोर्ट ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि आप जब तक वीडियो को लाइक नहीं करोगे, शेयर नहीं करोगे अपने दूसरे दोस्तों के साथ जो भी आपके आसपास हैं और जिनको भी आप जानते हैं, तो तब तक मतलब हमें भी मोटिवेशन नहीं मिलता वो। क्योंकि जैसा कि मैं पहले भी देख रहा हूँ कि जो भी वीडियो हम बना रहे हैं तो जो हमारा मतलब हम मान के चलते हैं कि इतना चलना चाहिए वीडियो, तो उतना नहीं चल पा रहा वो। तो इसलिए आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम ऐसे ही आपके लिए काम करते रहें।
और हमारे, हमें मोटिवेशन के लिए भी कुछ तो चाहिए ना कि हम आपके लिए फिर नई नए जो भी जितने भी एडवर्टीजमेंट आ रहे हैं, जितनी भी वैकेंसीज आती हैं, जो भी नई इन्फॉर्मेशन होती है तो हम तुरंत लेके आते हैं आपके लिए, ताकि आप सभी साथियों को पता चले उन चीज़ों के बारे में। इसलिए आप हमारा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और साथ में शेयर ज़रूर किया कीजिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे। Thank you.